जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Indian Gurukul में। SSC GD previous year question paper की जो हमने सीरीज स्टार्ट की थी, ये है उसका Part -8। अभी तक अगर आपने पुराने पार्ट नहीं देखे हैं तो चैनल पे जाकर प्लेलिस्ट में सारे पार्ट हैं, आप देख लीजिए उनको। ये वीडियो इंपॉर्टेंट होगी एसएससी के सारे एग्ज़ाम के लिए, SSC CGL, CHSL, MTS, GD और रेलवे के एग्ज़ाम के लिए, जिसमें जीएस पूछी जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। Let's start. पहला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले उप प्रधानमंत्री थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल स्वतंत्र भारत के पहले उप प्रधानमंत्री थे। प्रधानमंत्री कौन थे? तो प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री थे। और शिक्षा मंत्री की अगर बात करें, शिक्षा मंत्री, तो शिक्षा मंत्री कौन थे? वो थे अबुल कलाम आज़ाद। कौन थे? अबुल कलाम आज़ाद। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री कौन थे? रेल मंत्री, तो रेल मंत्री भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वो थे जॉन मथाई। जॉन मथाई स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री थे। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, एचआईवी एक वायरस है जो शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली पर हमला करता है, का पूरा नाम क्या है? तो देखिए, एचआईवी वायरस जो है, एचआईवी, एचआईवी वायरस का जो फुल फॉर्म होता है वो है human immuno deficiency virus. Human immuno deficiency virus, ये इसका राइट आंसर है। और एचआईवी से जो रोग होता है वो होता है एड्स। एड्स एचआईवी वायरस से होने वाला रोग है। एड्स का फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, नीली क्रांति डैश संबंधित है, यानी नीली क्रांति किससे संबंधित है? तो नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन से संबंधित है। किससे संबंधित है? मत्स्य उत्पादन से। नीली क्रांति के जनक किसको कहा जाता है? तो नीली क्रांति के जनक कहा जाता है हीरालाल चौधरी और अरुण कृष्णन को। हीरालाल चौधरी और अरुण कृष्णन को। इसका राइट आंसर है मत्स्य उत्पादन। अच्छा, श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? श्वेत क्रांति, तो श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से संबंधित है, दुग्ध उत्पादन से।
और इसके जनक वर्गीस कुरियन थे, वर्गीस कुरियन। ओके, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को मनाया जाता है, 11 जुलाई को। तो उसका राइट आंसर है 11 जुलाई। अगला क्वेश्चन है, 103वां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? देखो ये जो 103वां संविधान संशोधन है वो है ईडब्ल्यूएस से संबंधित। किससे संबंधित है? ईडब्ल्यूएस से। इसमें ये लाया गया था 2019 में। कब लाया गया था? 2019 में ई संविधान संशोधन लाया गया था। और इसमें क्या है कि जिस फैमिली की जो इनकम 8 लाख से कम है, 8 लाख से जिनकी जिस फैमिली की वार्षिक आय 8 लाख से कम है, उनके लिए जॉब में 10% का आरक्षण दिया जाएगा। तो ये संविधान संशोधन ईडब्ल्यूएस से संबंधित है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारत के मशहूर शहनाई वादक हैं। तो इसका राइट आंसर है बिस्मिल्लाह खान। बिस्मिल्लाह खान भारत के मशहूर शहनाई वादक हैं। पंडित रविशंकर की बात करें तो रविशंकर सितार वादक हैं, सितार वादक। ये भी पूछा जा सकता है कि रविशंकर किससे संबंधित हैं, तो रविशंकर हैं सितार वादक और शहनाई वादक हैं बिस्मिल्लाह खान। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो प्लासी का युद्ध हुआ था सन 1757 को। किसके किसके बीच हुआ था? ये हुआ था बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला, बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला और लॉर्ड क्लाइव, क्लाइव के बीच में हुआ था, क्लाइव, क्लाइव के बीच में। तो सिराजुद्दौला और क्लाइव के बीच में हुआ था सन 1757 में। इसमें सिराजुद्दौला की हार हुई थी और इसके बाद बंगाल पर मीर जाफ़र को बैठाया गया था, बंगाल की गद्दी पर मीर जाफ़र को। तो प्लासी का युद्ध हुआ था सन 1757 में। अगला क्वेश्चन है, भारत का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? तो लौह पुरुष कहा जाता है बाल गंगाधर तिलक को। बाल गंगाधर तिलक को लौह पुरुष कहा जाता है। दादा भाई नौरोजी, दादा भाई नौरोजी को ओल्ड मैन कहा जाता है, ओल्ड मैन ऑफ इंडिया। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है बाल गंगाधर तिलक। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है जातक कथाएं। जातक कथाएं निम्नलिखित में से, अगला क्वेश्चन है जातक कथाएं निम्नलिखित में से किस संप्रदाय से जुड़ी हैं? जो जातक कथाएं हैं वो हैं बौद्ध धर्म से रिलेटेड, बौद्ध धर्म से। तो इसका राइट आंसर है बौद्ध धर्म। अच्छा, बौद्ध धर्म से जुड़े हुए पांच स्थलों को याद रखिए, L B S S K, Lumbini, Bodh Gaya, Sarnath, Shravasti, Kushinagar. Lumbini, Bodh Gaya, Sarnath, Shravasti, Kushinagar. Lumbini में बुद्ध का जन्म हुआ था, लुम्बिनी में बुद्ध का जन्म हुआ था। बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। सारनाथ में प्रथम उपदेश मिला था। श्रावस्ती में सबसे ज़्यादा उपदेश दिए थे। कुशीनगर में बुद्ध की मृत्यु हुई थी, यानी कि महापरिनिर्वाण हुआ था। तो इसका राइट आंसर है बौद्ध धर्म, और ये भी याद रखिए आप एल बी एस एस के। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? ब्रह्म समाज की जो स्थापना है वो की थी राजा राम मोहन राय ने। राजा राम मोहन राय ने सन 1828 ईस्वी में ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। अच्छा, राजा राम मोहन राय से और भी क्वेश्चन याद रखिए कि संवाद कौमुदी जो पत्रिका है, संवाद कौमुदी पत्रिका, उस उसको किसने लिखा था? तो उसको भी राजा राम मोहन राय ने लिखा था, संवाद कौमुदी। और राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? तो राजा की उपाधि दी थी अकबर द्वितीय ने, अकबर द्वितीय ने। अच्छा, दयानंद सरस्वती की बात करें तो दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी, आर्य समाज की, आर्य समाज की स्थापना की थी दयानंद सरस्वती ने। और ब्रह्म समाज की स्थापना की थी राजा राम मोहन राय ने। तो इसका राइट आंसर है राजा राम मोहन राय। तो ये थे 10 इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को। Thank you. जय हिंद, जय भारत।